all categories laptops in 2021 तो यार अगर आपने all categories के according काम करना लाइक अगर आपने वीडियो एक्टिंग भी करना है गेमिंग भी करना है आजा क्रेटर काम भी करना है अगर आप ओफिस पर में काम करते हो जहां फिर अगर आप student हो आप सभी के लिए मैं लैप्टोप बताऊंगो जो कि आप 50,000 क ले सकते हो तो सी भी बात काता है number four key number four key बात करते हैं लेकिन number four की बात करने से पहले मैं आपको बता देना चाहता हूँ भी मैं आपको जितने भी laptop बताऊंगा वो वीडियो एक्टिंग के लिए बैस्ट होने वाले अगर आपने 4K भी ट्राई करना है आप कर सकते हो अगर आपने गीमिंग करनी है हाई ग्राफिक पर आप गीमिंग करना जाते हो आप नॉमली इजली कर सकोगे प्लस अगर आपको ओफिस वर्क के लिए चाहिए करनी है कोडिंग करनी है उसके बाद भाई अगर आपने कोई भी हावी सॉफ्ट्वर भी यूज करना है आप इसली नॉम्मली कर सकोंगे तो बात करते हैं सीधा नंबव फोग की बात करें नंबव फोग पर यार मैंने रखा है मैं नोट बुक होरीजन को अगर इस यह हुआ है वो बहुत सही मिल जाता है प्लस इसके डिस्पले कॉल्टी बहुत अगडिया है आपको एच्टी प्लस वैब कैमरा साथ में free of cost देखने को मिलेगा जो कि प्लस पर आ जाता अगर आपने online classes लगानी है आपके लिए प्लस मैं आपको बता जे जाता है अगर आप 10th generation के साथ देखने को मिलेगा तो specification के according देखा जाए laptop पूरा loaded देखती को मिल जाता है मैं आपको main specification बता देता हूं थोड़ी सी deeply बात कर लेते हैं वाई तो यह डिस्पले की बातों को 40-inch full HD display display मिल जाती जो की anti-glate display प्रोसर की बातों को i5 10th generation के साथ मिलता है storage की बात करूं आपको 8GB RAM मिल जाती है प्रस आपको 512GB SSD देखने को मिल जाती ग्राफिकार की बात करूं आपको NVIDIA MX3502GB देखने को मिल जाता है operating system की बात करूं आपको 10 hours का battery backup provide कर देता है price की बात करूं आपको 51,000 के budget में MI Notebook Horizon देखने को मिल जाता है तो यहार main specification मैंने आपको बता दिया MI Notebook Horizon के अभी मैं इसके minus point की भी बात कर लेता हूं so that's why मैं इसको number 4 पर रखा इसका minus point सिर्फ यह देखने को मिलता है कि आपको 8GB RAM तो मिल जाती है लेकिन आपको upgrade करने का option नहीं मिलता so that's why मैं इसको number 4 पर रखा तो आप इस चीज़ को दियान में रखना कि आपको RAM upgrade करने का option नहीं मिलता जो कि सच में एक minus point आ जाता है तो आप देख लेना अगर आपको यह laptop जो है वो सही लगता है आप उसके और जा सकते हो अगर आपको 8GB RAM minimum बहुत है यार अगर आपको इतने ही मतलों सही लगती है तो आप इसके और जा सकत करूं नंबर थ्री पर यार मैंने रखा इसर इस पायर 5 को सबसे पहले मैं आपको बता देना चाहता हूं अगर आपका प्रेड़ पचास अजार से कम है तो यह laptop आपको 45,000 के बचल में मिल जाता है 45,000 के बचल में आपको specification पूरे loaded मिल जाते हैं बहुत अगरे specification में आपको बताते हैं तो हूं सीधी बात करते हैं specification की तो यह डिस्प्ले की बातों को 14 इंच FHD प्लज दिस्प्ले मिल जाती है जो की आई पैस पैनल डिस्प्ले प्रसेसर की बातों को आई 5 10th generation के साथ मिलता है storage की बात करूं आपको 8GB RAM मिल जाते है expandable आप कर सकते हो पस आपको 512GB SSD देखने को मिल जाती है SSD के benefit की अगर मैं बात करूं तो बई SSD का benefit यह होता है अगर आप टाट अब गराज जल्दी transfer करना जाते हो तो आपके लिए बहुत benefit करेगी as comparison किया जाए HDD के साथ HDD की speed बहुत slow होती है ठीक है अगर आप 2GB या 3GB की file transfer करते हो ना तो उसको यार आदा 40 minute ऐसे लगते है लेकिन SSD में आपको यह चीज़े नहीं देखने को मिलेगी जो कि सच में SSD ही लेनी चाहिए अगर आप data ज्यादा ट्रांसफर करते हो ग्राफिक काड़ की बात करूं आपको नवीड यह जीफो MX350 देखने को मिलेगा उप्रेदी सेस्टों की बातों को देखा जो तो बहुत ज्यादा सही है आपको फॉड़ी फाउटों के बजिट से लेके पचास वजार के बजिट तक यह laptop देखने को मिल जाता है तो अगर आपने आफिस बर के लिए चाहिए स्टुडेंटों पढ़ते हो पढ़ाते हो अगर प्रोग्रामिंग करने है कोई ह 16GB RAM के और minimum चल जाना उसको upgrade कर लेना आपके लिए ही benefit होने वाला अगर आप कुछ भी पूछना जाते हो comment section में comment कर सकते हैं मैंने link वगरा description box में दिया हुआ है अभी आगे बात करते है number two की तो अभी बात करते है number two की लेकिन मैं आपको कहा देना जाता हूँ number two and number one को दोनों laptop जो वो Acer की आउर से ही आते है इस budget range में Acer बहुत जादा सही कर रहा है तो मैं आपको बता देता हूँ दो laptops की बारे में मैं बात करूँ Acer Aspire 7 की and मैं बात करूँ Acer Nitro 5 की सबसे पहले मैं आपको दोनों के बारे में clear कर देता हूँ भी अगर आपको office work के लिए चाहिए अ आपके लिए बैस होने वाला Acer Nitro 5 पहले मैं कल तो बोली लगा था आपके लिए बैस हो सकता है Acer Nitro 5 आप जा सकते हो Acer Nitro 5 की और वो बहुत जाता तगड़ा laptop है तो अगर आप वो gaming करना जाते हो मैंने आपको बता दिया अगर आप office work के लिए चाहिए मैंने आपको भी बत अब भी बात करते हैं दोनों के में स्पैस्टिकेशन की थोड़ा से डीपली बात कर लेते हैं तो यह डिस्प्ले की बातों को 15.16 Full HD Plus डिस्प्ले मिल जाती है जो की 16 रिफ्रेश्ट के साथ आती है तो 16 रिफ्रेश्ट यहार एवरेज डिस्प्ले होती है इतना तगरा भी नहीं कह सकता है इतना इसको गलत भी नहीं कह सकता है इस चीज़ को आप द्यान में रखना पर सैसर की बातों को आई फाइव नाइंट इन जनेरेश्ट के साथ मिलता है इस तोरिज की बात करूं आपको 8GB रैम मिल जाती है अपको 32GB तक प्लस आपको 5GB SSD देखने को मिल जात तो यहर अब भी बात करते हैं इस से नीट्रो फार्ब की तो डिस्प्ले की बातों को 15.6 इंच फ्लेश्टी प्लस IPS पैनल डिस्प्ले मिल जाती है जो की 16 रिफ्रेश्ट के साथ आती है आप वर सासर की बात करूं इसमें भी आपको AMD Ryzen 5 देखने को मिलेगा 3500HS के साथ है स् तक कर सकते हो प्लस आपको 5 टालर जीबी SSD देखने को मिल जाती ग्राफिक आर की बातों को GTX 16504 GB मिल जाएगा उपरे नीजिस्प्लेश्टों की बातों को Windows 10 मिल जाती है बैंटरी की बात करूं आपको 6 hours का बैंटरी backup परवाइड कर देता है प्राइस की बात करूं आपको दोनों laptop बहुत अग्रे होने वाले अगर आप एक्स्टा थोड़ा सा भी पी कर सकते हो तो आप एसर नीट्रो 5 के और जा सकते हो अगर आपको गेमिंग डिजाइन नहीं चाहिए तो एसर इसपार 7 आपके लिए perfect deal हो सकता है अगर मतलब अगर आपका budget 50,000 से भी कम है तो एस 55,000 से लेगे 55,000 हो जाता है इस रेंज में Acer laptop बहुत जादा तगड़े है तो यार अभी मैंने आपको top 4 laptop बता दिया जो कि आपके लिए perfect deal हो सकता है अगर आप कोई भी हैवी software यूज़ करना जाते हो पढ़ते हो पढ़ते हो पढ़ाते हो ऑफिस पर के लिए चाहिए programming करन शेयर करते हैं दोस्तों को बेताना उनको भी कहातना कि चाहिए गदा सब्सक्राब विडियो को करें लाइक एंड इस्नाग्राइं पर फोलो लिंक वगार आपको डिस्क्रेप्शिन ब्रॉक्स में देखने को मिल जाए उसको चाहट कोलना मिलते नाक्स्ट वीडियो में ने विडिक साथर तेंक यू